जय माता दी दोस्तों, सावन का पवित्र महीना चल रहा है और सावन के माह में की गई थोड़ी सी पूजा भी बहुत ज्यादा फलदायी सिद्ध होती है। शास्त्रों के अनुसार यदि कोई भी व्यक्ति सच्चे मन से सावन माह में भगवान शिव को एक लोटा जल भी चढ़ा दे तो उसकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूर्ण हो जाती हैं और इस महीने में भगवान शिव की आराधना करना बेहद ही लाभदायक माना जाता है। दरअसल यह माह भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है और इस महीने में जो भी व्यक्ति भगवान शिव की पूजा अर्चना करता है उसकी सभी मनोकामनाएं जरूर पूरी होती हैं। ऐसी मान्यता है कि इस महीने में भगवान शिव पृथ्वी पर विचरण करते हैं, क्योंकि इस महीने में भगवान विष्णु निद्रा अवस्था में चले जाते हैं और पृथ्वी का कार्यभार भगवान शिव को देखना पड़ता है। ऐसा माना जाता है कि यदि कुंवारी लड़की सावन के सोमवार का व्रत करे तो उसे मनचाहा वर मिलता है और यदि सुहागन स्त्री सावन के सोमवार का व्रत रखती है तो उसके सुहाग की आयु लंबी होती है। शास्त्रों के मुताबिक माता पार्वती ने भी सावन के सोमवार का व्रत रखा था ताकि भगवान शिव उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर सकें। और आज के इस वीडियो में हम आपको भगवान शिव की एक ऐसी प्रिय चीज के बारे में बताने जा रहे हैं कि यदि आप इस चीज को सावन के पवित्र महीने में भोलेनाथ को चढ़ा देते हैं तो आपकी मनचाही मनोकामना शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। दोस्तों, आपकी कैसी भी मनोकामना हो, बस आपको सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ शंकर को इस खास चीज को चढ़ा देना है। भोले बाबा की कृपा आप पर बरसेगी और आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। आप सावन माह के किसी भी सोमवार के दिन स्नान आदि करके भगवान शिव शंकर के मंदिर जाएं। उसके बाद शिवलिंग के समीप घी का दीपक जलाएं और उसके बाद शिवलिंग को कच्चा दूध और गंगा जल चढ़ाएं, यानी कि उनसे उनका अभिषेक करें और स्नान करवाएं। और आप 21 बिल्व पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर अर्पित करें। दोस्तों, बिल्व पत्र अर्पित करने के बाद अपनी सभी मनोकामना शिवलिंग पर माथा टेक कर बोल देनी है। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामना पूरी हो जाएगी। साथ ही ऐसा करने से धन के विशेष योग बनते हैं। और ध्यान रहे दोस्तों, भगवान शिव को हमेशा उल्टा बेल्व पत्र यानी चिकनी सतह वाला भाग स्पर्श कराते हुए बेल पत्र आपको चढ़ाना है। दोस्तों, बेल पत्र को हमेशा अनामिका यानी कि अंगूठे और मध्यम उंगली की मदद से चढ़ाएं और शिव जी को बेल पत्र अर्पण करने के साथ साथ जल की धारा जरूर चढ़ाएं, लेकिन ध्यान रहे कि पत्तियां कटी फटी ना हो। दोस्तों, आपके ऊपर भगवान शिव की विशेष कृपा बरसती रहेगी और आपकी जो भी मनोकामना होगी वह शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।